Hello everyone, my name is Guru Tehnguri और आपके गुरु भैया ने क्लास ट्वेल्थ इकोनॉमिक्स के पेपर में स्कोर करे थे 94 मार्क्स। 6 मार्क्स का सीधा सीधा एक क्वेश्चन गलत चला गया था। तो मुझे बहुत अच्छे से मालूम है यार कि इको का प्रिपरेशन हमें कैसा करना चाहिए और कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो हमें बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। और मुझे ये भी मालूम है कि 17 मार्च को आपका इको का पेपर है, तो मैं हाजिर हो गया हूं एक बहुत ही शानदार स्ट्रेटेजी के साथ। इस वीडियो में जितनी भी चीजें मैं आपको बताऊंगा उन्हें आपको इंप्लीमेंट करना है और उसके बाद मेरा दावा है यार कि इको में आपका आधा मार्क भी नहीं कटेगा। तो सीधा इस वीडियो को चालू करते हैं। सबसे पहले क्या-क्या हम कवर करेंगे, स्टार्टिंग में एक बहुत ही शानदार स्ट्रेटेजी हम बनाएंगे जिससे आपका पूरा काम आसान हो जाएगा। स्ट्रेटेजी बहुत ही डिटेल्ड होने वाली है, एक-एक चीज मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद प्रो टिप्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो आपके प्रिपरेशन में आपकी बहुत हेल्प करेंगी। उसके बाद मैं बताऊंगा कि आखिरी दिन में हमें क्या टिप्स फॉलो करना है और फिर एग्जाम वाले दिन आपको क्या करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले स्ट्रेटेजी देख लेते हैं। आप सभी को मालूम है भाई दो बुक्स हमें इकोनॉमिक्स में चलती हैं, पहली मैक्रो और दूसरी इंडियन, ये चीज हम सबको मालूम है। अब यहां पर जो मैं बोल रहा हूं उसको बहुत अच्छे से सुनिए। आपको स्टार्टिंग में सबसे पहले पूरा फोकस करना है कि जल्द से जल्द आप इंडियन इको वाली बुक को कंप्लीट कर दें। अब आपको लग रहा होगा यार पहले मैक्रो क्यों नहीं कर सकते, इसका रीजन ये है भाई ये थ्योरी बेस्ड है। एक बार आप पढ़ लेंगे, अच्छे से समझ लेंगे, बोर्ड एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए आप उसको आंसर कर सकते हैं। लेकिन मैक्रो हमारी एक अलग बुक हो जाती है। यहां पर अगर आप एक चीज भी भूल गए ना, आपका पूरा आंसर ही खत्म हो जाता है। न्यूमेरिकल में फॉर्मूला आप भूल गए, आपका पूरा न्यूमेरिकल बर्बाद हो जाएगा। आपको 3 मार्क्स का क्वेश्चन आया, 6 मार्क्स का क्वेश्चन आया, अगर एक चीज भी नहीं आ रही है, डिस्टिंग्विश करने आया उसमें एक आप थोड़ा सा भूल गए, पूरा आंसर खत्म हो जाता है। इसलिए मैक्रो में बार-बार रिवीजन की जरूरत पड़ती है। और मैक्रो को अगर हम बाद में करते हैं ना तो दिमाग में सब कुछ एकदम फ्रेश होता है, तो एग्जाम वाले दिन हम भूलते नहीं है। एक चीज और याद रखना है कि इंडियन जितनी जल्दी हम निपटा लेंगे उतना अच्छा, उसके बाद मैक्रो के लिए हमें ज्यादा टाइम मिलेगा। अब जल्दी निपटाने में चीजें स्किप नहीं करना है, बस कोशिश करना है खुद को थोड़ा और पुश करने की। हम ज्यादा पढ़ाई करेंगे जिससे इंडियन इको हमारा जल्दी हो जाएगा। तो सबसे पहले इंडियन इको की ही आपको मैं टिप दे देता हूं, फिर मैक्रो की तरफ हम आगे बढ़ेंगे। पहली टिप निकल कर आती है भाई, आपको एनसीईआरटी बहुत अच्छे से करना है, या फिर आप वीडियोस कर सकते हैं, आपको हमारे चैनल पर एनसीईआरटी की वीडियोस मिल जाएंगी, या फिर आपको रिफ्रेशर से चैप्टर करना है। यहां पर मैंने लेटेस्ट लिखा हुआ है, कुछ भी आप कर रहे हैं उसको पहले आप सिलेबस से मैच करेंगे। एनसीईआरटी रिफ्रेशर आपकी एकदम लेटेस्ट होना चाहिए। अगर आप किसी और चैनल से वीडियो कर रहे हैं तो उसको भी एक बार सिलेबस से मैच करिएगा, क्योंकि इकोनॉमिक्स में सबसे बड़ी दिक्कत यही है कि कई बार वीडियोस और बुक्स में पुराना सिलेबस होता है, तो लेटेस्ट हमको एकदम करना है। इसके बाद आपको हमारे टेलीग्राम पर, हमारी एप्लीकेशन पर इकोनॉमिक्स के नोट्स भी मिल जाएंगे, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। इको के बहुत ही प्यारे नोट्स हमने आपके लिए बनाए हुए हैं। उसके बाद इंडियन इकोनॉमिक्स में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना टाइम वेस्ट होता है, मत करिएगा। रीजन, इंडियन इको 2020 में ही क्लास ट्वेल्थ में इंट्रोड्यूस करी गई थी।
उसके बाद अगले साल वाले बोर्ड एग्जाम कैंसिल हो गए थे, एक ही बोर्ड एग्जाम उसके बाद हुए हैं टर्म वन और टर्म टू में। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो है ही नहीं, मार्केट में आपको उल्लू बना दिया जाता है इंडियन इको के लिए, मत बनिए। इसमें पूरा फोकस अपनी बुक पर करिए और फिर आप उसके बाद एनसीईआरटी क्वेश्चंस कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए, लेकिन ज्यादा टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। ये नहीं सोचना है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए तो सब कुछ हो जाएगा, इंडियन इको में पीवाईक्यूज है ही नहीं, आप करोगे कहां से। इसके बाद आप कोई भी टॉपिक करोगे उसके फ्लो चार्ट्स बनाओ या फिर सब हेडिंग्स बनाओ। इंडियन इको में जो भी टॉपिक्स होते हैं उसमें सब हेडिंग्स अगर हम आंसर में बना देते हैं, फ्लो चार्ट बना देते हैं, तो मार्क्स हमारे बहुत अच्छे से पक्के हो जाते हैं, क्योंकि एक आंसर फ्रेमिंग हमारी इंप्रूव हो जाती है और रिवीजन करने में भी हेल्प मिलती है। एक टॉपिक से आपने सब हेडिंग्स बना ली है तो बाद में आप रिवाइज करेंगे तो सब कुछ आपको फिर से नहीं पढ़ना पड़ेगा। इसलिए फ्लो चार्ट्स बनाइए, सब हेडिंग्स बनाइए हर एक टॉपिक में। इसके बाद डेटा, आपके में डेटा वगैरह भी आएगा इंडियन इको जब आप पढ़ेंगे तो उसको भी लिखते जाइए, थोड़ा बहुत हमें बनना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन बहुत रेयरली आते हैं हमारे इंडियन इको में, आप कैसे डेटा बेस्ड, लेकिन अगर हम आंसर में लिख देते हैं तो इंप्रेशन अच्छा पड़ जाता है। फिर यहाँ पर एक बात बहुत इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, हमारी इकोनॉमिक्स की टर्मिनोलॉजी डिफरेंट होती है। Humanities वाले बच्चे क्या करते हैं, पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे, सोशियोलॉजी, ज्योग्राफी पढ़ेंगे, और जब इंडियन इको में आते हैं तो उनको सारे टॉपिक्स बहुत ही सिमिलर लग रहे होते हैं, तो बहुत हल्के में ले लेते हैं। लेकिन हम ये भूल जाते हैं भाई वो पॉलिटिकल साइंस था, ये इकोनॉमिक्स है। यहाँ पर आप पॉलिटिकल साइंस का आंसर नहीं लिख सकते, इसलिए बुक में जो लैंग्वेज यूज करी गई है, रटना नहीं है, जो लैंग्वेज यूज करी गई है उसको समझना है कि भाई इकोनॉमिक्स में कैसी लैंग्वेज यूज करी जाती है। मतलब सबसे पहले आपको चैप्टर करना है, आप कहीं से भी कर सकते हैं, वीडियो से कर सकते हैं, हमारे चैनल पर भी मिलेंगी आपको, आप रिफ्रेशर से कर सकते हैं, एनसीईआरटी से कर सकते हैं। फिर हमारे नोट्स आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे, वो आपको करना है। और फिर हर टॉपिक से आपको पॉइंट्स और फ्लो चार्ट बनाना है। ये तीन चीजें आपने कर दी, आपका इंडियन इको कंप्लीट। इसके बाद कुछ भी करने की आपको जरूरत नहीं है। अब हम आगे बढ़ेंगे मैक्रो की तरफ। मैक्रो में भाई सबसे पहले तो आप वीडियोस या फिर रिफ्रेशर से करेंगे, एकदम लेटेस्ट होना चाहिए, सिलेबस से मैच कर लीजिएगा। हमारे चैनल पर इंडियन इकोनॉमिक्स का सब कुछ नहीं आया है, लेकिन मैक्रो की सारी वीडियोस आ चुकी हैं, लेटेस्ट सिलेबस की वीडियोस आ चुकी हैं, पूरा सिलेबस हमने कंप्लीट करा दिया है। रोहानी पिछले साल की टॉपर हैं, उनने आपको मैक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ाया है, बिल्कुल आप फॉलो कर सकते हैं। इंडियन इको की भी बहुत वीडियोस मिल जाएंगी, लेकिन मैक्रो की आपको पूरी मिल जाएंगी। फिर एप्लीकेशन टेलीग्राम पर आपको मैक्रो के नोट्स भी मिल जाएंगे। मैक्रो में पीवाईक्यू उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, तो इसमें हमें रिफ्रेशर वीडियो से करने के बाद पूरा प्रीवियस क्वेश्चन में लग जाना चाहिए। जो क्वेश्चन बार बार रिपीट हुए हैं उनको बहुत अच्छे से कर लेना चाहिए। हमारे चैनल पर भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियोस मिल जाएंगी। मैक्रो में पीवाईक्यू उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट कुछ भी नहीं है। एक बार सिलेबस कंप्लीट करिए और प्रीवियस क्वेश्चन में लग जाइए। आप खुद नोटिस करेंगे कि सारे टॉपिक डायरेक्ट उठकर आते हैं। इंडियन में तो टॉपिक से क्या क्वेश्चन बन जाएगा आप पहले से नहीं सोच सकते, वो हमारे ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट जैसा है। लेकिन मैक्रो में डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, सिलेबस उठेगा क्वेश्चन बन जाएगा, तो आपको पीवाईक्यूज करना ही चाहिए। फिर डेफिनेशन, ग्राफ वगैरह, फॉर्मूला आपको बहुत अच्छे से बनना चाहिए। इसको भी कॉपी में लिखते जाइए और इसकी बार-बार आपको प्रैक्टिस करना है, रिवीजन करना है।
अब बच्चों को न्यूमेरिकल्स में प्रॉब्लम होती है, एक झटके में न्यूमेरिकल्स की प्रॉब्लम मैं आपके लिए सॉल्व कर देता हूं। आपको एक्सपेंडिचर मेथड में दिक्कत है, आपको इनकम मेथड में दिक्कत है, चैनल पर ट्रिक्स की वीडियो आ चुकी है, डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। एक बार ये वीडियो आपने देख ली, न्यूमेरिकल्स की टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी। बहुत शानदार ट्रिक्स मैंने आपके लिए डाल दी हैं। इसके बाद मैक्रो इकोनॉमी भी यही है भाई, चैप्टर आप वीडियो से करिए, रूहानी ने बहुत अच्छा पढ़ाया है, आपका मैंने रिफ्रेशर देखने का तो वो भी आप कर सकते हैं। फिर नोट्स आप करिए और फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में लग जाइए। इसमें ये तीन चीज हमने कर ली, हमारा सब कुछ हो गया। मतलब इंडियन में पीवाईक्यू की वैल्यू बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन मैक्रो में बहुत ज्यादा है। तो ये मैक्रो इको का हमारा आ जाता है। फिर टारगेट, भाई अभी आप टारगेट सेट करिए, जितने भी चैप्टर आपके बचे हुए हैं उसको डिवाइड कर दीजिए जितने भी दिन आपके पास बचे हुए हैं। ज्यादा दिन बचे हुए हैं तो एक दिन माइनस कर दीजिएगा, क्योंकि एक आखिरी वाला दिन हम रिवीजन के लिए लिखे रखेंगे, आगे अभी मैं आपको बताऊंगा। बाकी जितने दिन बचते हैं उससे टोटल चैप्टर को डिवाइड कर दीजिए। मतलब इन शॉर्ट बोलूं तो जैसे अगर किसी के मैं बोलता हूं दस चैप्टर बचे हुए हैं और उसके पास पांच दिन बचे हुए हैं, तो एक दिन में वो कितने चैप्टर कर रहा होगा, दो चैप्टर कर रहा होगा। सिर्फ एग्जाम्पल दिया, आप अपने हिसाब से इसको देख लेंगे। इसके बाद प्रो टिप्स, पहले तो भाई दोनों की कंबाइंड दो टिप्स मैं देना चाहता हूं, दोनों बुक्स की आपको सेपरेट कॉपी बनाना है। सेपरेट कॉपी में हर वो चीज लिखिए जो आपको लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है या फिर आप बाद में भूल सकते हैं, और एकदम शॉर्ट में लिखना है, बहुत ज्यादा नहीं लिखना है, क्योंकि हम इसको ऐसे लिखेंगे कि एक घंटे में हमारा सब कुछ हो जाए जब हम इस कॉपी को खोलें, तो एकदम शॉर्ट में लिखना है। फिर टाइम मिले तो सैंपल पेपर सॉल्व करके देख लीजिएगा। आई बटन में वीडियो डाल दूंगा कि सैंपल पेपर सॉल्व करने का सही तरीका क्या है। एटलीस्ट दो सैंपल पेपर सॉल्व करिएगा, क्योंकि भाई इसमें इंडियन इको का अलग आता है, मैक्रो का अलग आता है, जिसमें कंफ्यूजन ना हो, तो सैंपल पेपर सॉल्व करके देख लीजिएगा। अब दोनों की मैं अलग-अलग टिप्स भी आपको दे देता हूं। तो अगर हम इंडियन इकोनॉमिक्स की बात करते हैं तो इंडियन इको में आपको फ्लो चार्ट सब हेडिंग बनाना है, मैं आपको बता चुका हूं। टर्मिनोलॉजी पर बहुत ज्यादा फोकस करना है। इकोनॉमिक्स के आंसर इकोनॉमिक्स जैसे लगना चाहिए, वहां पर इकोनॉमी की बात होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि हम पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, ज्योग्राफी की ज्यादा बात कर रहे हैं, नहीं। डीप अंडरस्टैंडिंग, टॉपिक देखकर ये मत बोलिएगा ग्रीन रिवॉल्यूशन, ये तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। भाई ट्वेल्थ का सिलेबस अलग होता है, हर टॉपिक की अगर आपको एकदम डीप लेवल पर अंडरस्टैंडिंग है तो आप आंसर बहुत अच्छे फ्रेम कर सकते हैं, आपको सब हेडिंग्स फ्लो चार्ट्स बनाने में कोई भी दिक्कत नहीं जाएगी, बहुत प्यारे आंसर आप लिख रहे होंगे। आप चाहे तो टॉपर्स की आंसर शीट भी देख सकते हैं, उससे आपको आइडिया लगेगा कि हम इंडियन में आंसर कैसे लिखते हैं। मैक्रो में ये कोई झंझट नहीं होती है, जो क्वेश्चन में पूछा गया डायरेक्टली हम लिख देते हैं, हमें मार्क्स मिल जाते हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स में एक बार आपका सिलेबस हो जाए, आपको पूरा फोकस पीवाईक्यूज पर करना है। अब इस सिलेबस की एक टिप दे देता हूं, आप CBSE की वेबसाइट से सिलेबस प्रिंट कर लीजिए, हर यूनिट में लिखा रहता है क्या क्या आएगा, उसको दीवार पर चिपका लीजिए। मैक्रो में एक टॉपिक आप निपटाते हैं, उसको काट दीजिए। इससे क्या होगा, एक क्लैरिटी रहती है माइंड में कि मैक्रो में कितने टॉपिक्स बचे हुए हैं, और मैक्रो में टॉपिक सीधा उठकर क्वेश्चन बन जाता है ज्यादातर।
तो उससे ना माइंड में एक बहुत क्लैरिटी आ जाती है कि कितना पढ़ना है, कितना बचा हुआ है। तो सिलेबस का प्रिंट निकलवा के उसको आप पूरा चेक कर सकते हैं। कोई टॉपिक डिफिकल्ट लग रहा है तो उसको वहां पर अंडरलाइन कर लिया कि टॉपिक बाद में फिर से देखना पड़ेगा। क्योंकि मैक्रो में क्या होता है, आपको डिस्टिंग्विश करने आता है, सीधा कोई टॉपिक उठकर आ जाता है, पता चले हम एग्जाम में गए और वो टॉपिक हमने पढ़ा था लेकिन वहां हम भूल गए, पूरे मार्क्स आपके चले जाएंगे। इसलिए रिवीजन तीसरा भी मैंने लिखा हुआ है, मैक्रो में रिवीजन की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। यहाँ पर एक छोटी चीज भी हम भूल जाते हैं ना तो दिक्कत हो जाती है। लास्ट डे टिप, भाई अगर आप इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं तो आखिरी दिन से पहले आपका सिलेबस हो जाएगा। तो ये दो टिप्स आप फॉलो करेंगे, नहीं हुआ है तो कोई भी बात नहीं है, आप अपना सिलेबस कंप्लीट करेंगे। पहला, आपसे मैंने बोला आपको सेपरेट कॉपी बनाना है, आखिरी दिन में आप उसी को पढ़ेंगे क्योंकि उसमें सारी डिफिकल्ट और सारी इंपॉर्टेंट चीजें लिखी हुई हैं। फिर जब दिन खत्म हो रहा होगा तो हम सिर्फ उन चीजों का रिवीजन करेंगे जो हमसे अच्छे से आता है। अब कुछ नया और डिफिकल्ट पढ़ने की जरूरत नहीं है, दिमाग आपका घूम जाएगा, जो आता है उसी पर हम ज्यादा फोकस करेंगे। एग्जाम वाले दिन क्या करना है, जैसा हमेशा बोलता हूं, स्माइल के साथ उठेंगे, पॉजिटिव एनर्जी के साथ अगर हम उठते हैं दिन हमारा अच्छा जाता है। जो सेपरेट कॉपी बनाई है सबसे पहले उसको देखेंगे, सुबह एकदम जल्दी उठना है। फिर प्रीवियस क्वेश्चंस को जल्दी जल्दी पलटा लेंगे। भाई क्या होता है कई बार हमारा लक साथ दे देता है, जो पढ़ के गए वही एग्जाम में आ जाता है, तो पीवाईक्यूज देख लेंगे। और फिर इंडियन इकोनॉमिक्स में हम फ्लो चार्ट, सब हेडिंग्स वगैरह देख लेंगे, हमने बनाया हुआ है। यहाँ पर एक चीज आप और कर सकते हैं, जब आप सब हेडिंग्स या फ्लो चार्ट्स बना रहे होंगे ना पढ़ाई करते समय, जब आप निमोनिक्स का यूज कर सकते हैं, मतलब जो सब हेडिंग्स का पहला पहला लेटर होता है उससे हम एक ट्रिक बना लेते हैं, या पहले पहले वर्ड से कोई ट्रिक बना लेते हैं, तो वो भी आप कर सकते हैं, उससे दिमाग में बहुत अच्छे से याद हो जाता है। बाकी आपकी मर्जी है, तो इंडियन में हम ये करेंगे और ये आप करेंगे, आपका सब कुछ हो जाएगा। आपको एग्जाम के लिए ALL THE BEST। ऊपर मैं मैक्रो इकोनॉमिक्स की पूरी प्लेलिस्ट डाल रहा हूं, उसको आपने स्टार्टिंग से एंड तक देख लिया, आपका इकोनॉमिक्स पूरा हो जाएगा मैक्रो का। तो आप सभी को ALL THE BEST। ट्रिक वाली वीडियो भी ऊपर डाल रहा हूं, ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, हमारी बहुत हेल्प हो जाएगी। लाइक करना भी मत भूलिएगा।